Lord Krishna Naman my all sweet dear student. प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात करते हैं artificial method of vegetative propagation के बारे में। Artificial method of vegetative propagation मतलब vegetative propagation का कृत्रिम मेथड, यानी कि हम कृत्रिम तरीके से किस तरह से vegetative propagation कर सकते हैं। Apart from these natural method, यह नेचुरल मेथड से थोड़ा सा अलग है। There are some other artificial method of vegetative propagation. कौन कौन से मेथड हैं? मेथड ऑफ artificial propagation, पहला है स्टेम कटिंग, दूसरा है लेयरिंग, तीसरा है ग्राफ्टिंग। स्टेम कटिंग, लेयरिंग और ग्राफ्टिंग। स्टेम कटिंग, लेयरिंग और grafting. Okay student.
Stem cutting. A small piece of stem of plant having at least one node is called stem cutting. यानी कि हम यहाँ पर स्टेम कटिंग की बात करने वाले हैं। यहाँ पर कोई ना कोई एक नोड होनी चाहिए। नोड और एंटी नोड के बारे में आप जानते होंगे, जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं। स्टेम का वह भाग जहाँ से क्या निकलती हैं, पत्तियाँ निकलती हैं, ब्रांचेज निकलती हैं। When a stem cutting is placed in the moist soil, stem cutting में मॉइस्ट सॉइल की ज़रूरत पड़ेगी। भाई हम कटिंग तभी तो करेंगे जब इसे हम अंडर सुटेबल कंडीशन रखेंगे, मॉइस्ट सॉइल के अंदर रखेंगे, नमी वाली मिट्टी के अंदर रखेंगे, मृदा के अंदर रखेंगे। It develops new leaves and root, और यह नए लीव्स और रूट डेवलप करेगा। The stem cutting finally grow into a complete plant. जो स्टेम कटिंग करेंगे हम, जब इसमें से रूट और शूट निकलना स्टार्ट कर देंगे तो हम इसे कटिंग करके फाइनली ग्रो कर देंगे कंप्लीट प्लांट में। जब इसमें कुछ आ, मतलब शूट और रूट दिखाई देंगे तो हम इसे काट कर और एक कम्प्लीटली सॉइल में लगा देंगे। The stem cutting finally grows into a complete plant. और जो स्टेम कटिंग होता है यह कंप्लीटली ग्रो कर जाता है। एग्जाम्पल क्या होने चाहिए? Rose, sugar cane, bougainvillea reproduce from stem cutting. Okay, तो यहाँ पर एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी आपको करनी है। To grow a new plant of rose from its stem cutting. आपके पास यदि रोज का लगाया हुआ, यानी कि आपके पास कोई रोज है तो आप प्लीज़ उसके लिए एक वीडियो शूट करिए और अपनी एक्टिविटी को दिखाइए कि हमने किस तरह से इस प्लांट को उगाया है, उसके बारे में बताइए। Okay student, stem cutting with the nodes of rose plant, यानी कि आपके पास जो स्टेम है उसमें नोड जरूर होने चाहिए, क्योंकि नोड से ही तो कहीं ना कहीं कलियां निकलेंगी, है ना। लेयरिंग, दूसरा मेथड है लेयरिंग। लेयरिंग क्या होता है उसे समझिए। आपका ये प्लांट है और प्लांट कहीं ना कहीं देखो नीचे की तरफ मुड़ गया है और जब मुड़ने के बाद ये इसमें क्या हो गया है, रूट निकलना स्टार्ट हो गए हैं। In this method of propagation the stem of a plant is bent down sharply into the ground. ये जमीन की तरफ वेंट हो जाता है, नीचे की तरफ आ जाता है। It is covered with soil after removal a ring. इसमें जैसे ये सॉइल से कनेक्ट होगा तो वहाँ पर सूट रूट निकलना स्टार्ट कर देंगे। सूट भी ऊपर की तरफ निकलेगा, रूट भी निकलेगा। यहाँ पर ढंग से देखो आप क्या दिखाई दे रहा है, ये जो आया है यहाँ से एक नया प्लांट बना हुआ है, है ना। तो After some time root start growing from the covered stem, यानी कि जो कवर्ड है सॉइल के द्वारा वहाँ से रूट निकलना स्टार्ट हो गया है। Now this plant is separated from mother plant. अब हम इस प्लांट को मदर प्लांट से सेपरेट कर देंगे। Plant like honeysuckle, rhododendron reproduce in this way, यानी कि हमारे पास एग्जांपल में दो प्लांट हैं, हनी सकल और रोडोडेंड्रॉन, ठीक है। अब हम तीसरा करेंगे बात ग्राफ्टिंग की, कलम लगाना। ग्राफ्टिंग को क्या कहते हैं? कलम लगाना, ठीक है। New variety of plant are developed by this method. In this method the root portion called the stalk, यानी कि जो रूट का पोर्शन है उसे हम स्टॉक कहते हैं, is taken from one plant and the stem portion that has many buds called scion, यानी कि हम यहाँ पर बहुत सारे बड होंगे, इन बड्स को कहेंगे स्कियन। क्या कहेंगे? स्कियन, स्कियन कहेंगे। Is taken from another plant, और इसमें हम दूसरे प्लांट में ले लेंगे। The end of stalk and scion are oblique cut, हम दोनों जगह कट लगा देंगे, स्टॉक पर भी और स्कियन पर भी, ठीक है। Oblique cut and tied together firmly and planted in soil, हम दोनों को बाँध देंगे और सॉइल में क्या करेंगे, सॉइल में इसको रख देंगे। The give rise to new variety of plant, जिससे कि हमें नई वेराइटी का प्लांट देखने को मिलेगा, हमें नई वेराइटी का प्लांट देखने को मिलेगा। Advantage of vegetative propagation, क्या क्या एडवांटेज हैं इन सब vegetative propagation के? It is the fastest method of increasing the number of plant. इसकी सहायता से पौधों की जो संख्या है वो बहुत बड़ी मतलब मात्रा में बढ़ती है। Plant mature and bear fruit faster, plant बहुत जल्दी मैच्योर हो जाते हैं और जल्दी फल धारण करने लगते हैं। आपने देखा होगा कभी-कभी छोटे-छोटे पौधे ही फ्रूट्स देने लगते हैं। The new plants are an exact copy of the parent plant. जो नए प्लांट होते हैं वो अपने प्लांट्स की एग्जैक्ट कॉपी होते हैं। So that desire quality of the parent plant can be replicated into new plants. तो यहाँ पर जब एग्जैक्ट कॉपी होते हैं इसलिए हम अपनी डिजायर क्वालिटी, यानी कि जो क्वालिटी हमें चाहिए हैं of the plant can replicate, हम उनको बार बार रेप्लिकेट कर सकते हैं। मान लिया कोई आम की वेराइटी है, आम का बॉटनिकल नेम है मैंगीफेरा इंडिका। अब मैंगीफेरा इंडिका का बहुत अच्छा क्वालिटी है तो हम उसे बार बार करना चाहते हैं, तो क्यों ना हम उसमें ग्राफ्टिंग का यूज करें। ग्राफ्टिंग के यूज के द्वारा हमें नया प्लांट मिलेगा। Many seedless variety of fruits can be obtained by the method like uh, grapes, banana, pineapple. Uh, बहुत सारी वैरायटियाँ ऐसी हैं जिसमें सीड नहीं होते हैं, तो इस मेथड के द्वारा हम उसे ग्रो कर सकते हैं, जैसे कि ग्रेप्स, बनाना और pineapple. Okay student, thank you, thank you very much.